Hello everyone, good evening, welcome to my channel CTET and KVS classes, myself Moushmi. और आज हम लोग CTET की टॉपिक करने जा रहे हैं Child Development. ठीक है, आज हम लोग वो पढ़ेंगे जो पूरे एग्ज़ाम में हमारे नंबर को बढ़ा देता है। ठीक है, संपूर्ण CDP का सार, पूरे जो Child Development है उसका एक ऐसा टॉपिक जो एग्ज़ाम में हमारे काम आता है और हमारे नंबर को बहुत आसानी से वो बढ़ा सकता है, वो सारे टॉपिक्स को आज हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को पूरी ज़रूर देखिएगा। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं Child Development. सबसे पहला ग्रोथ और डेवलपमेंट। अब हमारा जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है ये, इससे आप बच नहीं सकते हैं। आप लाख कोशिश कर रहे इसे छुटकारा मिले नहीं मिलने वाली है, किसी एग्ज़ाम में नहीं मिलने वाली है। हर सब्जेक्ट में आपका ये ग्रोथ और डेवलपमेंट, इसी से रिलेटेड आपका क्वेश्चन हर सब्जेक्ट में आपका रहता है। ठीक है, तो सबसे पहले इसे देखते हैं। ग्रोथ क्या है, यानी वृद्धि। वृद्धि जो होता है वो हमारे मात्रात्मक पक्ष से, वृद्धि हमारे मात्रात्मक पक्ष से जुड़ा होता है, यानी इसको हम मेज़र कर सकते हैं, अंकों में माप सकते हैं। जैसे हमारा वेट, हमारा भार क्या होता है, इसको हम मेज़र कर सकते हैं, आप कितने केजी के हैं। ठीक है, ये मेज़र हो सकता है, इसको माप सकते हैं अंकों में। लेकिन डेवलपमेंट ये गुणात्मक होता है। ठीक है, ये गुणात्मक होता है, इसे मेज़र नहीं कर सकते हैं। जैसे आपके अंदर जो समझ है उसमें कितना विकास हुआ है आपका, आपके समझ की विकास कितनी हुई है, आप इसे मेज़र करके नहीं बता सकते। आप ये नहीं बता सकते कि कल की अपेक्षा आज जो है मेरे सोच में, मेरे बुद्धि में कितना ज़्यादा वृद्धि हुआ है, इसे आप अंकों में मेज़र नहीं कर सकते हैं। क्लियर है? आपका जो डेवलपमेंट होता है, डेवलपमेंट के सिर्फ शारीरिक पक्ष से, शारीरिक पक्ष से, ठीक है, ग्रोथ जो होता है हमारे डेवलपमेंट के सिर्फ और सिर्फ शारीरिक पक्ष से जुड़ा होता है। जैसे आपका हाइट बढ़ गया, ठीक है, वो ग्रोथ क्या हो जाता है, डेवलपमेंट, वो आपके ग्रोथ से भी जुड़ा होता है और डेवलपमेंट। तो ग्रोथ जो होता है सिर्फ डेवलपमेंट के शारीरिक पक्ष से जुड़ा होता है। क्लियर है? डेवलपमेंट को हम मेजर नहीं कर सकते हैं, माप नहीं सकते हैं। क्लियर? आगे देखते हैं, हम सिर्फ वही डिस्कस करेंगे जो हमारे नंबर बढ़ाएगी एग्जाम में। ठीक, चलिए अब ये जो होते हैं हमारे types of growth, types of sorry development, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आपके हर एग्ज़ाम में, हर आपके डेवलपमेंट तो आपसे छूटेगा ही नहीं। आपके, आप जब तक आप है तब तक आपका ये ग्रोथ और डेवलपमेंट आप, आपके पास से जाने वाली है नहीं, ठीक है। तो चलिए टाइप्स ऑफ डेवलपमेंट देखते हैं कितने प्रकार के होते हैं। चलिए टाइप्स ऑफ डेवलपमेंट कितने प्रकार होते हैं हमारे विकास के। पहला जो होता है वो होता है फिजिकल डेवलपमेंट, शारीरिक विकास। दूसरा होता है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, संज्ञानात्मक विकास। तीसरा होता है सोशल डेवलपमेंट, सामाजिक विकास। और चौथा होता है इमोशनल डेवलपमेंट, ठीक है। चलिए इसे समझते हैं। पहला फिजिकल डेवलपमेंट, शारीरिक विकास, ये हमारे शारीरिक पक्ष से जुड़ा होता है, ठीक है। जैसे हमारा दौड़ना, हमारे छोटे से बड़े अंगों का विकसित होना, क्लियर है, शारीरिक विकास से जुड़ा होता है। जैसे हम खेलते हैं, ठीक, एक बच्चा, इस बच्चा जो होता है वो जन्म में ऐसे घुटनों के बल चलता है, धीरे धीरे उसका क्या होता है, शारीरिक विकास होता है, वो खड़ा होना सीख जाता है, फिर वह दौड़ने लगता है, फिर वह ग्रुप में बड़े से मैदान में वो खेलना शुरू कर देता है, ठीक है। इस प्रकार उसका शारीरिक विकास होता है। अब ये भी जो होते हैं शारीरिक विकास हमारे टू टाइप्स होते हैं, ठीक है। फिजिकल डेवलपमेंट जो होता है ये हमारा दो पार्ट होता है, देखते हैं। एक होता है ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट, एक होता है ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट, एक होता है फाइन मोटर डेवलपमेंट। क्लियर है? मोटर डेवलपमेंट, स्पेस नहीं है उतनी, इसलिए। क्लियर है? एक होता है ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट, एक होता है फाइन मोटर डेवलपमेंट। अब ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट में क्या होता है, इसमें हमारी बड़ी मसल का डेवलपमेंट होता है, जैसे आपकी हाथ, ठीक है, आपको आपके हाथों का डेवलपमेंट, आपके पैरों का डेवलपमेंट, क्लियर है। जैसे आप जब दौड़ना शुरू करते हैं तब आपका किस चीज़ का यूज़ करते हैं, आप बड़ी मसल का यूज़ करते हैं, अपने पैरों का यूज़ करते हैं। जब आप फुटबॉल खेलते हैं तो आप किसका यूज़ करते हैं, अपनी बड़ी मसल का यूज़ करते हैं, क्लियर है। और fine motor development, fine motor या डेवलपमेंट मतलब सूक्ष्म मतलब छोटी कौशलों का विकास, ठीक है। फाइन मोटर डेवलपमेंट, छोटी मसलों का विकास, मांसपेशियों का विकास। अब छोटी आपकी कौन कौन सी हुई, जैसे उंगली आपकी, जैसे आप अपनी उंगली से लिख रहे हैं, ठीक है, मैं लिख रही हूँ, क्या यूज़ हो रहा है मेरा, मेरा फाइन मोटर डेवलपमेंट, ठीक है, मेरी सूक्ष्म जो मसल है उसका छोटी मसल का यूज़ हो रहा है, ठीक। मेकअप करते हैं, किसका यूज़ करते हैं, छोटी मसल का यूज़ करते हैं, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? लिखने में, पढ़ने में, कुछ भी करने में या फिर मेकअप करने में या कंघी करने में हम लोग किसका यूज़ करते हैं, ज़्यादातर छोटी मसल का यूज़ करते हैं, अपने उंगली का यूज़ करते हैं। ये हमारा फाइन मोटर डेवलपमेंट है। अब है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, संज्ञानात्मक विकास। संज्ञानात्मक विकास क्या है, हमारे संज्ञान से जुड़ा होता है, ठीक है। संज्ञानात्मक विकास जो होता है वो हमारे संज्ञान से जुड़ा होता है। संज्ञान से जुड़ा होना मतलब हमारी समझ से, हमारी नॉलेज से जुड़ा हुआ, ठीक है, हमारी थिंकिंग से जुड़ा होता है, हमारे सोचने की शक्ति, हमारे तर्क करने की जो शक्ति होती है उससे जुड़ा होता है। क्लियर है। सोशल डेवलपमेंट, हमारे सामाजिक डेवलपमेंट, हमारे समाज में हम कैसे रहते हैं, कैसे हम विकसित होते हैं समाज में रह के, कैसे दूसरों के बारे में जानते हैं, कैसे वहाँ के माहौल को, वहाँ के सांस्कृतिक को, सारे नियमों को कैसे अडॉप्ट करते हैं, उसमें हमारा क्या होता है, सामाजिक डेवलपमेंट होता है, समाज में रह के होता है। नेक्स्ट है इमोशनल डेवलपमेंट, यानी सांवेगिक डेवलपमेंट, हमारा इमोशंस, हमारा जैसे जैसे एक बच्चा होता है उससे अगर उसकी बहुत प्यारी सी चीज़ छीन ली जाए तब क्या करता है, वो रोने लगता है, ठीक है, उसे तकलीफ़ होती है। और जब वो बड़ा होने लगता है और उस, उसी खिलौने को वापस कोई छीन लेता है तब उसे उतना तकलीफ़ नहीं होता है। उसका इमोशंस जो होता है वो डेवलप होता है, धीरे धीरे वो उसमें डेवलप करता जाता है। जैसे वो पहले रो रहा था वैसे वो दोबारा से बड़े होके रोना नहीं शुरू कर देता है, वो समझने लगता है और अपने आप को कंट्रोल करता है। क्लियर है? चलिए अब इसी में रेथस जो एक साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि हमारा जो इमोशंस है वो हमारे जीवन को रंगमय बनाता है, ठीक है, रंगमय बनाता है। हमारा इमोशंस जो होता है, हमारा जो, अब इमोशंस तो आपके बहुत तरह के होते ही होंगे, और इस एज में तो खास करके किसी के दिल टूटने का इमोशन, किसी का जुड़ने का, अलग-अलग, बस अब फ़र्क इतना ही होता है आप लोग हैंडल कैसे करते हो उसे, ठीक है। कोई कोई बहुत अच्छे से हैंडल कर लेता है, चलो छोड़ो दूसरी भी है, ठीक है। कोई कोई एकदम डिप्रेशन में चले जाते हैं, तो डिप्रेशन वाला काम नहीं करना है, खुश रहना है, ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहना है, ठीक है। जैसा भी सिचुएशन हो ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, रुकना कभी नहीं है। क्लियर है? क्योंकि आपका ज़िंदगी जो है ना आगे आपको बहुत प्यारी प्यारी चीज़ और अच्छी चीज़ देने वाली होती है। तो चलिए चलिए टॉपिक पे आते हैं। रेथस, रेथस क्या है, इन्होंने क्या कहा था, हम हमारा जो इमोशंस होता है वो हमारे जीवन को रंगमय बनाता है, कलरफुल बनाता है, ठीक है। अगर हमारे जी ज़िंदगी में, जीवन में अगर इमोशंस ही नहीं रहेंगे तो हम एक रोबोट के समान होंगे। रोबोट एक मशीन होता है, उसमें कोई इमोशन नहीं होता है। आप उसको मारिए, उसका दिल तोड़िए, जो आपको करना है करिए, उसमें तो फ़िलहाल दिल भी नहीं होते हैं, लेकिन उसको आप कुछ भी कर लीजिए उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। अगर इंसान भी वैसा ही हो जाता तब बहुत बेरंग ज़िंदगी होता है। इमोशन होना बहुत ज़रूरी है, कभी रोना, कभी हंसना, कभी और सारा सारा फीलिंग का एक मिश्रण रहता है हमारा इमोशन, ठीक है। कब कैसे सिचुएशन में हम कैसा इमोशंस दिखाते हैं, क्लियर। और सबसे बड़ी ज़रूरी बात जो होती है, हमको अपने इमोशन पे कंट्रोल करना भी आना चाहिए। कहाँ कैसा इमोशन यूज़ करे, कहाँ कितना लिमिट रखे, वो सब हमें आनी चाहिए, ठीक है। चलिए, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, हमारा जो संज्ञान संज्ञान का जो विकास होता है उसी में हमारा लैंग्वेज डेवलपमेंट भी जुड़ा होता है, यानी कि भाषा का विकास भी हमारे संज्ञान से जुड़ा होता है। जैसे संज्ञान हमारा सोचने तर्क करने का, जितना ज़्यादा हमारा ब्रेन विकसित होता है, सोचने की शक्ति विकसित होती है, हमारी लैंग्वेज भी उतना ही बेहतर होती है। क्लियर है? हमारी बुद्धि बढ़ेगी, हमारी भाषा बढ़े, भाषा का विकास होगा, उसके बोलने का तरीका का विकास होगा, हर चीज़ बदलता है, ठीक है। आप जितना शिक्षित होते हैं, जितना अच्छा आगे बढ़ते हैं, आपकी लैंग्वेज ही आपके बारे में बताती है, ठीक है। तो इसलिए लैंग्वेज हमेशा अच्छा रखना चाहिए। नेक्स्ट, सोशल डेवलपमेंट जो है आपका सामाजिक विकास, ये भी दो पक्षों से जुड़ा होता है। एक होता है मॉरल डेवलपमेंट, एक होता है इमोशनल डेवलपमेंट, ठीक है। हमारा सामाजिक विकास, समाज में ही हमारा इमोशन भी आ जाता है, संवेग भी आ जाता है, हर तरह का समाज में आप रहते हैं तभी तो आप में इमोशंस आती है और आप किसी चीज़ को फील करते हैं, रोते हैं या फिर हंसते हैं समाज में रह के, तो आपका इमोशन भी समाज में रह के ही होता है। मॉरल डेवलपमेंट यानी कि नैतिक विकास, नैतिक विकास मतलब आपके सही और गलत की पहचान, वो भी आपके सामाजिक सोशल डेवलपमेंट में आता है। सही क्या है आपके लिए, क्या गलत है, आप समाज में रह के सीखते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है स्टेज ऑफ डेवलपमेंट।
चलिए स्टेज ऑफ डेवलपमेंट देखते हैं, कौन-कौन सा स्टेज है हमारे डेवलपमेंट के। पहला है पेरेंटल स्टेज यानी गर्भावस्था। जब एक बच्चा गर्भ में होता है माँ के, उस समय जब उसका विकास होता है, ठीक है। गर्भ में ये हमारे 40 वीक्स 40 सप्ताह तक का होता है। ये बच्चा जो होता है माँ के गर्भ में ही विकसित होना शुरू करता है धीरे धीरे। पहले क्या होता है, छोटा सा भ्रूण रहता है, एक छोटा सा, फिर धीरे धीरे क्या होता है वो एक बड़ा होता है, फिर वो बड़ा शेप लेने शुरू करता है, ठीक है। तो माँ के गर्भ में ही एक बच्चे का डेवलपमेंट होता रहता है, ठीक है। फिर इन्फेंसी, शैशवावस्था, ये जो होता है ये जन्म से 2 वर्ष का होता है। इसे टॉय एज भी कहते हैं, टॉय एज। इसमें बच्चा खेलता है, इसमें ग्रोथ जो होती है, ग्रोथ तेजी से होती है, ठीक है, ग्रोथ तेजी से होती है, ठीक है। इसे टॉय एज भी कहते हैं। और इसमें जो ग्रोथ होता है वो बहुत तेज़ी से होता है। इसमें बच्चा इन्फेंसी एज में बलबलाना शुरू कर देता है, मामा बाबा करके बलबलाना वो शुरू कर देता है। क्लियर है। नेक्स्ट है हमारा अर्ली चाइल्डहुड, पूर्व बाल्यावस्था। इस स्टेज को, इसे प्ले एज भी कहते हैं, इसे play age, pre school, school age, ठीक है, लैंग्वेज डेवलपमेंट। हमारा अर्ली चाइल्डहुड जो होता है, पूर्व बाल्यावस्था, इसे प्ले एज भी कहते हैं। बच्चा इसमें खेलना शुरू कर देता है, खेलता है। प्री स्कूल एज कहते हैं, बच्चा स्कूल जाना शुरू कर देता है, ठीक है। और इसमें जो हमारा लैंग्वेज डेवलपमेंट है, बच्चे का लैंग्वेज डेवलपमेंट, भाषा का विकास सबसे तेज़ी से किस, अ, किस स्टेज में होता है, वो होता है अर्ली चाइल्डहुड, पूर्व बाल्यावस्था में सबसे तेज़ी से उसका लैंग्वेज डेवलप्ड होता है, भाषा विकास होता है, वो अलग-अलग भाषा सीखना शुरू कर देता है, ठीक है, वो समझना शुरू कर देता है। अगर आपको किसी बच्चे की भाषा जो है, बहुत तरह की अगर भाषा सिखानी है तो पूर्व बाल्यावस्था 2 से 6 वर्ष का जब बच्चा हो तो उससे वैसे ही माहौल में रख दीजिए जैसा आप उसे सिखाना चाहते हैं, वो जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। तो सबसे तेज़ी से जो बच्चे का भाषा विकास होता है वो इसी स्टेज में होती है। क्लियर है। नेक्स्ट है हमारा, और इसमें क्रिटिकल, इसमें हमारा क्रिटिकल लैंग्वेज डेवलपमेंट। इसमें हमारा लैंग्वेज, क्रिटिकल लैंग्वेज डेवलपमेंट शुरू हो जाता है। बच्चा क्वेश्चन करना सीख जाता है, बहुत क्वेश्चन करेगा, कुछ भी पूछेगा, उसके दिमाग में जो भी आता है कि आकाश ऊपर क्यों है, तारा ऊपर क्यों है, नीचे क्यों नहीं आया, नीचे क्यों नहीं आ सकता, उसके मन में जितने भी थॉट्स आते, जितने भी क्वेश्चन आते, वो सब पूछना शुरू कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका लेटर चाइल्डहुड है, उत्तर बाल्यावस्था। ये जो होता है हमारा छः से बारह वर्ष का होता है, इसे हम गैंग एज कहते हैं। लेटर चाइल्डहुड, गैंग एज, इसमें बच्चा एक गैंग बनाना लग, लगता है, एक ग्रुप बनाने लगता है, एक ग्रुप हो जाता है वो लोग का दोस्तों का, ठीक है। स्कूल एज, स्कूल एज होता है ये, और इस स्टेज में लॉजिक, लॉजिक लगाना। लेटर चाइल्डहुड में क्या होता है, उत्तर बाल्यावस्था में छः से बारह वर्ष का होता है। इससे बच्चे का गैंग एज भी कहा जाता है। इसमें बच्चा जो होता है छः से बारह वर्ष की उम्र में बच्चा क्या करता है, एक गैंग बनाने लगता है, यानी एक ग्रुप बनाना शुरू कर देता है। एक बच्चों का ग्रुप होता है, उसके दोस्तों का ग्रुप होता है, साथ में आता है जाता है खेलता है, ठीक है, ग्रुप्स में रहता है। और स्कूल एज कहते हैं, स्कूल वो जाना शुरू कर देता है। अपने प्री स्कूल एज जो खेलने कूदने वाला जो होता है हमारा, वो सबसे निकल के एक स्कूल में अपना जाना शुरू कर देता है, लॉजिक लगाना शुरू कर देता है। अब बच्चा क्या करता है, लॉजिक लगाना शुरू कर देता है। जब छः से बारह वर्ष का उम्र हो जाता है तो वो लॉजिक लगाना शुरू करता है, तर्क करना शुरू कर देता है। ये लॉजिक लगाता है, अगर बर्फ़ पानी हो गई, ठीक है, तो फिर पानी बर्फ़ कैसे हो गया, वो ये सारी लॉजिक जो है वो लगाना शुरू कर देता है। नेक्स्ट हमारा है एडोलेसेंस, यानी किशोरावस्था। ये हमारा बारह से अठारह वर्ष का होता है। इसे तनाव और तूफान की अवस्था भी कहा जाता है, ठीक है। ये जो होता है हमारा किशोरावस्था, इसे परिवर्तनशील काल भी कहा जाता है। बहुत सारे परिवर्तन चेंजेस आते हैं। इसे तनाव व तूफान की अवस्था, इसे क्या करते हैं, परिवर्तनशील काल कहते हैं। इसमें बहुत सारे परिवर्तन आते हैं, तनाव और तूफान की अवस्था भी इसे कहा जाता है, क्योंकि इसमें बच्चा जो होता है उसमें बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस आते हैं। हमारे किशोरावस्था में ही बहुत सारे हार्मोन्स जो होते हैं वो चेंज होते हैं, हार्मोन्स का ऊपर होना नीचे होना, ये सारे डिसबैलेंस जो होते हैं वो चलते रहते हैं। इसलिए जितने भी ओवर ड्रामा होता है वो सब बच्चे इसी स्टेज में करते हैं, ठीक है। किसी भी चक्कर में फंसना या फिर किसी भी, मतलब वो लोग क्या करते हैं इसी स्टेज में करते हैं। अब इसमें तो उसकी गलती होती नहीं है, ये तो उसके एज का एक फैक्टर है, तो वो हार्मोन्स की गलती है। वो मेन कहा जाए तो इसमें बच्चे की गलती नहीं होती, इसमें गलती अगर होती है तो वो हार्मोन्स की होती है। वो हार्मोन्स वैसी होती है जो उसमें वैसी फीलिंग्स लाती है, ठीक है। तब एडोलेसेंस जो है किशोरावस्था परिवर्तनशील काल है, तनाव और तूफान की अवस्था कहा जाता है। इसमें हार्मोन्स का डिसबैलेंस होना, हार्मोन्स चेंज होना, ठीक है। अब एडोलेसेंस को इसे जो है इसे ब्रिज भी कहते हैं, ब्रिज भी कहा जाता है। किसका? इसे ब्रिज भी कहा जाता है। वन मिनट, ये ब्रिज होता है किसका? बाल्यावस्था और, और किशोरावस्था। क्लियर? इसे बाल्यावस्था और किशोरावस्था के बीच के ब्रिज भी कहा जाता है, ठीक है। अब चलिए, एक साइंटिस्ट ने कहा था, यहाँ देख लेते हैं, एक साइंटिस्ट ने कहा था, जिस साइंटिस्ट का नाम क्या था? स्टैनली हॉल, स्टैनली हॉल, ठीक है। अब इस साइंटिस्ट ने क्या कहा था? इसी ने कहा था कि किशोरावस्था जो है तनाव और तूफान की अवस्था है। किशोरावस्था हमारा क्या है, वो तनाव और तूफान की अवस्था है, ठीक है। इन्होंने एक बुक भी लिखी थी एडोलोसेंस, एडोलोसेंस यानी किशोरावस्था। स्टेनली हॉल ने बुक लिखी थी एडोलोसेंस, किशोरावस्था, ये उसका बुक है, ये उसकी बुक है जो लिखी थी स्टेनली हॉल ने, जिसने कहा था किशोरावस्था जो है वो तनाव और तूफान की अवस्था है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए आगे देखते हैं। चलिए प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट, अब क्या-क्या इसके सिद्धांत है, क्या-क्या प्रिंसिपल है हमारे डेवलपमेंट के, विकास के। पहला है निरंतरता का सिद्धांत, मतलब कंटिन्यूटी, ठीक है, कंटिन्यूटी, कंटिन्यूटी निरंतरता का सिद्धांत। हमारा जो डेवलपमेंट है, हमारा जो विकास है, वो निरंतर जो है वो चलता रहता है। वन मिनट, ठीक है, हमारा जो डेवलपमेंट है निरंतरता का सिद्धांत, ये हमारा डेवलपमेंट, हमारा विकास निरंतर ही चलता रहता है। ये कब से कब तक चलता है? ये जन्म से, यह जन्म से कब्र तक, ठीक है, जब तक हम लोग दुनिया में है, जब से हमारी जन्म हुई है तब से कब्र तक हमारा जो डेवलपमेंट है वो निरंतर चलता रहता है, ठीक है। हमारा जो डेवलपमेंट है वो हर एक स्टेज में डेवलप होता है, वो किसी भी रूप में हो सकता है। हमारी सोच, हमारी सोचने की शक्ति, हमारे शारीरिक रूप का डेवलपमेंट, हर क्षेत्र में किसी भी चीज़ का डेवलपमेंट होता है, लेकिन वो होता रहता है। बस हमारा जो ग्रोथ होता है, वृद्धि जो होता है, वो जीवन पर्यंत नहीं चलती है, वो एक समय के बाद वो रुक जाती है। जैसे हमारी हाइट, हमारी हाइट क्या होती है, एक समय आता है जब वो रुक जाती है, ठीक है। लेकिन डेवलपमेंट जो होता है, विकास जो होता है, वो जीवन पर्यंत, जब तक आप जीवित हैं तब तक वो चलता रहता है, ठीक है। हमारे अंदर में कितने कुछ, किसी भी पार्ट का डेवलपमेंट हो, सोच का डेवलपमेंट हो, बुद्धि का डेवलपमेंट हो, ये सब जो होता है निरंतर चलता रहता है। विकास की दिशा का सिद्धांत, अब इसमें क्या है, हमारा जो विकास होता है, हमारा जो डेवलपमेंट होता है, वो एक दिशा में होता है, ठीक है। जैसे इसे दो पार्ट में बांटा गया है विकास के दिशा का सिद्धांत को, एक है शिरोद पदोन्मुखी, दूसरा है समीपस्थ दूरस्थ विकास, यानी सेफेलोकॉडल सीक्वेंस और प्रॉक्सिमो डिस्टल सीक्वेंस। अब ये क्या है, जब हमारा डेवलपमेंट जो है, मान लेते हैं हमारा डेवलपमेंट जो है वो सर से, ठीक है, हमारा जो डेवलपमेंट होता है वो सर से, हेड से शुरू होता है और वो पैर तक, नीचे तक आता है, यानी कि हमारा डेवलपमेंट ऊपर से नीचे, सर से पैर तक आता है। यहाँ लिखा भी है समझने के लिए, सिरोध यानी कि सर से पदोन्मुखी, ठीक है, पैर से, ठीक है, सेफेलो यानी सर से और से, सेफेलो सर से कॉडल सीक्वेंस, ठीक है। तो जहाँ सिरो पदोन्मुखी आ जाए या फिर सेफेलो आ जाए यानी कि सर, तो हमारा जो डेवलपमेंट होता है वो सर से, दिमाग से पैर नीचे तक होता है। क्लियर है। नेक्स्ट है समीपस्थ दूरस्थ विकास, प्रॉक्सिमो डिस्टल सीक्वेंस, यानी हमारा जो सीक्वेंस होता है, हमारा जो डेवलपमेंट होता है वो कैसा होता है, वो केंद्र से होता है। हमारा जो डेवलपमेंट होगा वो केंद्र से होगा, केंद्र से सब जगह डेवलपमेंट होगा, ठीक है। हमारे डेवलपमेंट का जो केंद्र बिंदु होता है वो बीच में होता है, हमारे केंद्र से डेवलपमेंट होगा। क्लियर है। तब हो जाएगा समीपस्थ दूरस्थ विकास, प्रॉक्सिमो डिस्टल सीक्वेंस। आप इसको समझ गए तब इसमें उत्तर दिक्कत होगा नहीं। जहाँ सिरोपदोन्मुखी आ जाए, सिर आ जाए यानी सर से पैर तक होगा आपका डेवलपमेंट। जहाँ आ, आ जाए समीपस्थ दूरस्थ यानी कि बीच से, केंद्र से सब जगह हमारा डेवलपमेंट फैलेगा। क्लियर है इतना? ठीक है। हमारे मध्य भाग से यानी कि हमारा जो डेवलपमेंट है वो मध्य भाग से सभी की ओर फैलेगा, सभी जगह डेवलप्ड होगा। इतना क्लियर है। आगे देखते हैं विकास का निश्चित पैटर्न। हमारा जो डेवलपमेंट होता है वो एक निश्चित पैटर्न में होता है। पहले क्या डेवलप्ड होगा, ठीक है, पहले बच्चा क्या होगा, घुटनों के बल चलेगा, उसके बाद क्या होगा, वो खड़ा होना शुरू होगा, उसके बाद क्या होगा, वो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप चलना शुरू करता है, उसके बाद वो दौड़ना शुरू करता है। तो हमारा एक पैटर्न होता है, डेवलपमेंट का एक पैटर्न होता है, किस पैटर्न में बच्चा डेवलप करता है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत, अब हर व्यक्ति जो होता है एक दूसरे से भिन्न होता है, कोई भी व्यक्ति सेम नहीं हो सकता है, ठीक है, हर कोई भिन्न होता है और हर किसी में जो डेवलपमेंट होता है, विकास होता है, वो भी भिन्न भिन्न तरीके से होता है, किसी में जल्दी होता है, किसी में धीरे होता है। क्लियर है। सामान्य से विशिष्ट प्रतिक्रियाओं का सिद्धांत, जैसे इसमें हम क्या करेंगे, सामान्य तरीका से विशिष्ट प्रतिक्रियाओं का सिद्धांत, हम सामान्य रूप से जैसे कि सामान्य रूप से हम किसी चीज़ को बच्चे को समझाएंगे, कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इसे हम लैंग्वेज भाषा के थ्रू बोलेंगे, बताएंगे उसे ये मार्कर है, लेकिन फिर हम विशिष्ट रूप से जाएंगे, ठीक है, फिर उसे एग्जाम्पल देंगे हम कि इस तरह की होती है, ये होती है, उसके हाथ में देंगे। तो हमारा जो होगा पहले सामान्य लैंग्वेज के द्वारा हम समझाने का कोशिश करते हैं, उसके बाद विशिष्ट प्रतिक्रियाओं की तरफ बढ़ते हैं। अंश संबंध का सिद्धांत, अब इसमें क्या है, हमारा जो हर डेवलपमेंट होता है वो एक दूसरे से रिलेटेड होता है, एक दूसरे से असंबंधित होता है। हमारे एक पार्ट में अगर डेवलपमेंट में कोई कमी आ जाए, अगर हमारे शारीरिक पक्ष में के डेवलपमेंट में कमी आ जाती है, हमारा शारीरिक डेवलपमेंट अच्छे ढंग से नहीं हो पाता है, तब हमारा इमोशनल पे भी उसका इफ़ेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो हर डेवलपमेंट जो होता है वो एक दूसरे से जुड़ा होता है और हर डेवलपमेंट एक दूसरे को प्रभावित भी प्रभावित भी करता है। क्लियर है। पूर्वानुमान का सिद्धांत नेक्स्ट है हमारा। पूर्व या पूर्वानुमान मतलब हम पहले से सोच लेते हैं, ठीक है। कैसे? जैसे आप लोग कुछ भी देखते हैं, आ, कोई लड़की गई, आप लोगों ने क्या किया, उसे देखा और आपने क्या कहा, आपको देखते हुए गई, आगे बढ़ गई, तो आपने क्या कहा कि देखना अब वो पलटेगी, ठीक है, अब वो पलटेगी। आपने क्या किया, पहले से उसका पूर्वानुमान लगाना शुरू कर दिया कि अब वो लड़की आगे बढ़ी, अब जरूर पीछे पलट के देखेगी। तो वो क्या होता है हमारा पूर्वानुमान का सिद्धांत, ठीक है। लड़कियां जैसे कहती है कि कोई भी देखी, उसे कहा कि ये अब है फ्लर्ट करना शुरू कर देगा, ठीक है। बहुतों के शकल पे लड़कियों को दिख जाता है वो वैसा करेगा, तो वो क्या करती है, पहले से पूर्वानुमान लगाना, मतलब पहले से अनुमान लगाना शुरू कर देती है कि वो अब ये करने वाला है, ठीक है। बनाम रैखिक व्यवस्था का सिद्धांत, अब ये हमारा क्या है, इसमें कहा गया है कि हमारा जो डेवलपमेंट होता है, हमारा जो डेवलपमेंट होता है वो सीधा नहीं होता है, ठीक है। हमारा जो डेवलपमेंट होगा वो सीधा नहीं होगा, एक रेखा में नहीं होगा, वो वर्तुलाकार होगा, ठीक है, यानी कि स्पाइरल में होगा। हमारा डेवलपमेंट एक समय पे तेज़ी से चलेगा और फिर उसके बाद उसकी जो मोशन होती है, गति होती है, धीमी हो जाती है, फिर तेज़ गति से चलती है, ठीक है, फिर तेज़ गति से बढ़ती है और फिर जो उसकी मोशन होती है, स्पीड जो होती है वो क्या होती है, धीमी हो जाती है। तो हमारा जो डेवलपमेंट होता है वो सीधा नहीं चलता है, हमारा डेवलपमेंट किसी स्टेज पे तेज होता है, जैसे कि हमारा चाइल्डहुड में हमारा डेवलपमेंट जो होता है बहुत तेज़ी से होता है। जैसे जैसे एडोलेसेंस पे आते हैं, किशोरावस्था में आते हैं, वो गति जो होती है धीमी हो जाती है, स्लो हो जाती है, धीरे धीरे हमारा बढ़ता है। फिर एक स्टेज आता है जहाँ पे हमारा जो डेवलपमेंट है, विकास की गति तेज़ हो जाती है, और फिर एक स्टेज आता है जहाँ पे स्लो हो जाती है। क्लियर है? डेवलपमेंट दिमाग में एकदम सेट कर लेना है, क्योंकि ये आप लोग का किसी भी एग्ज़ाम में, हर इंग्लिश हो, आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, आप अगर डेवलपमेंट समझ गए तो आपका बहुत सारा क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अनुवांशिकता एवं वातावरण का प्रभाव। हमारा जो अनुवांशिकता और वातावरण यानी हेरिडिटी और इन्वायरमेंट का क्या प्रभाव पड़ता है। ठीक है, अब अनुवांशिकता क्या है? हेरिडिटी ये जो होता है हमारा फिक्स्ड होता है, ये हमारा हेरिडिटी जो होता है, हमारी अनुवांशिकता जो होती है वो फिक्स्ड होती है, वो चेंज नहीं होती। जैसे जैसे होता है हमारे, हम लोग क्या करते हैं, हमें अपने माता पिता से विरासत में, ठीक है, जो भी गुण मिले होते हैं, ठीक है, अनुवांशिकता हेरिडिटी हमें अपने माता पिता से विरासत में जो भी गुण मिले होते हैं वो हमारी होती है हेरिडिटी। ठीक है, उसे चेंज नहीं कर सकते हैं। अब आप ये नहीं कहते माता पिता को कि हाँ आप मुझे अपना ये गुण दीजिए, आप कहते नहीं हैं या माता पिता जान के नहीं देते हैं, वो गुण उनमें आ जाता है। ठीक है, वन मिनट, चलिए, हेरिडिटी फिक्स्ड होता है, बच्चा जो होता है, जो विरासत में माता पिता से उसे जो गुण मिले होते हैं वो होता है हमारी हेरिडिटी, अनुवांशिकता, जो फिक्स्ड होता है, चेंज नहीं होता है। जैसे कि हमारे चेहरे का कलर, ये क्या होता है, हमें अनुवांशिकता, हमें अपने माता पिता से विरासत में मिला है। ठीक है, बहुत होता है हमारे आँखों का रंग, हमारी हेरिडिटी, मतलब कुछ भी हो, हम हमारा जैसे हमारी हाइट किससे हम लिए है, अनुवांशिकता ये भी अपने माता पिता से लिए, इसे चेंज नहीं हो कर सकते हैं कोई। ठीक है, ये फिक्स्ड होता है, ये हमें विरासत में मिली होती है माता पिता द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है इन्वायरमेंट। ठीक है, यानी वातावरण, ये डायनेमिक होता है, यानी परिवर्तनशील होता है, वातावरण चेंज होता रहता है। क्लियर है? पर्यावरण क्या होता है, वो सब कुछ जो एक व्यक्ति को प्रभावित करता है। ठीक है, जो एक व्यक्ति को प्रभावित करता है वो सब जो होता है वो हमारे एनवायरनमेंट में आते हैं, वो परिवर्तनशील होते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट देते हैं नेचर और नर्चर। नेचर Nature and nurture, nurture, ठीक है। अब ये नेचर और नर्चर क्या है? ये है प्रकृति और ये है पोषण। क्लियर? ये प्रकृति, नेचर और नर्चर, ये हमारी एक प्रकृति है नेचर और एक पोषण। ये जो होता है फिक्स्ड होता है और ये डायनेमिक होता है, यानी परिवर्तनशील होता है। क्लियर है? अब चलिए आगे देखते हैं। ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है हेरिडिटी, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। अब जो है चलिए यहाँ देखते हैं हमारे अंडाणु और शुक्राणु, ठीक है। हमारे अंडाणु और शुक्राणु जब मिलते हैं तो क्या होता है, जायगोट का निर्माण होता है, जायगोट का, ठीक है। तो जिसमें 23 पेयर्स होते हैं, ठीक है। जब अंडाणु शुक्राणु मिलते हैं तो एक जायगोट का निर्माण होता है जिसमें 23 जो होते हैं वो पेयर होते हैं और 46, 46 क्या होते हैं, क्रोमोसोम होते हैं। क्लियर है? जैसे फादर से एक्स वाई, ठीक है, मदर से एक्स एक्स, ये दोनों की संख्या कितनी है, ये दोनों जो पेयर होते हैं ये कितने होते हैं, ये 23 23 के पेयर्स होते हैं, ठीक है। जब ये दोनों मिलता है तब 46, दोनों मिलके 46 क्रोमोसोम बनते हैं, ठीक है। अब ये चाहे तो आपका लड़का होगा, चाहे तो एक्स एक्स लड़की होगी, ठीक है। हमारा जो नेक्स्ट देखिए 22 जोड़े सेम होते हैं। हमारा जो 23 जोड़े का जो ये होता है पेयर होता है, इसमें क्या होता है, 22 जोड़ा जो होता है वो सेम होते हैं, ठीक है, जिसे ऑटोसोम कहते हैं। 22 जोड़ा हमारा सेम होता है जिसे ऑटोसोम कहते हैं। एक जो होता है, वन जो होता है 23 का पेयर है जिसमें से 22 हमारा सेम होता है और वन जो होता है वो डिफरेंट होता है, और यही है जो डिसाइड करता है कि लड़का होगा या लड़की। क्लियर है? चलिए इस पे इतना ही काफ़ी है आप लोग को समझने के लिए और क्वेश्चन के लिए, एग्जाम के लिए। आगे देखते हैं।
चलिए सोशलाइजेशन, समाजीकरण, इसे देखते हैं। समाजीकरण क्या है? समाज के मानदंडों और विचारों को, समाज में जितने भी मानदंड है, जो भी विचार है, जो भी संस्कृति है, उसको अपनाने की जो क्रिया होती है वो हमारी होती है समाजीकरण, ठीक है, सोशलाइजेशन। क्लियर। समाजीकरण जो होती है एक सतत प्रक्रिया होती है जो जीवन पर्यंत चलती रहती है, जब तक हम जीवित हैं वो चलती रहती है। हमारी समाजीकरण की क्रिया, समाज में कैसे रहते हैं, बहुत सारे नियम होते हैं, बहुत सारे हमारी संस्कृति होती है जिसको हम अपनाते हैं। क्लियर है। और समाजीकरण जो होती है वो हमें सही गलत का अंतर भी सिखाती है और हमें अनुशासित भी करती है, ठीक है। ये सब चीज़ जो होता है वो हमारे समाज में समाजीकरण के द्वारा ही होता है। उसमें एडप्ट करने और एडजस्ट करने में ही हमारा ये सारे गुण जो है वो होते हैं। क्लियर है। ये जीवन पर्यंत चलती रहती है, लाइफ लॉन्ग हमारी समाजीकरण की जो प्रक्रिया है वो चलती रहती है, क्योंकि हम हर जगह कहीं ना कहीं जहाँ भी जाते हैं हम वहाँ एडजस्ट करते हैं, समायोजित होते हैं। वहाँ पे हम हर कल्चर को, हर संस्कृति हो, हमारे समाज के नियम हो, सबको हम एडॉप्ट करते हैं। क्लियर है। टाइप्स ऑफ सोशलाइजेशन, अब कितने प्रकार के होते हैं हमारा समाजीकरण। पहला होता है प्राइमरी, प्राथमिक समाजीकरण, और दूसरा होता है सेकेंडरी सोशलाइजेशन, गौण समाजीकरण। हमारा जो प्राइमरी होता है, अधिकतर ये क्वेश्चन पूछा जाता है प्राइमरी में कौन सा आता है और सेकेंडरी में क्या आता है। तो आपका प्राइमरी जो समाजीकरण होता है, प्राथमिक समाजीकरण, पहला समाजीकरण जो आदमी हम सीखता है, एक बच्चा का सबसे पहला समाजीकरण उसके घर में, उसके परिवार में होता है, ठीक है। सबसे पहले अगर वो कुछ सीखता है तो वो अपने परिवार वालों से सीखता है, अपने घर में रह के सीखता है। वो चाहे कोई भी नियम हो, कुछ बोलना हो, मामा पापा बोलना हो, दूसरे को पहचानना हो, या सही और गलत क्या है, वो सबसे पहले जो उसके टीचर होते हैं वो उसके फैमिली मेम्बर होते हैं। क्लियर है। यानी परिवार। हमारा जो पहला समाजीकरण प्राइमरी होता है उसमें हमारा सिर्फ और सिर्फ परिवार आता है, ठीक है, ओनली परिवार, इसमें सिर्फ फैमिली रहेगा हमारे प्राइमरी समाजीकरण में। सेकेंडरी में क्या आ जाता है, यानी दूसरा, जब हम परिवार से निकलते हैं, जब एक बच्चा परिवार में तो सीख लेता है, उसके बाद वो क्या करता है, घर से बाहर निकलता है, बड़ा होता है, घर से बाहर निकलता है, दोस्तों से मिलता है, स्कूल में जाता है, ठीक है, वो उसका दूसरा समाजीकरण होना शुरू हो जाता है। सेकेंडरी समाजीकरण जिसमें दोस्त, स्कूल, मीडिया, बाकी जितने आपके हैं, जितना कुछ हो, धर्म हो, साथ, साथी समूह हो, आर्थिक स्थिति हो, जो कुछ होगा वो सब आपके सेकेंडरी में आ जाएगा। प्राइमरी में सिर्फ एक रहेगा, वो आपकी फैमिली और परिवार, ठीक है। और बाकी टोटल जितना भी रहेगा, दोस्त हो, स्कूल हो, आर्थिक स्थिति हो या कुछ भी, वो आपके सेकेंडरी में आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं एंटीसिपेटरी सोशलाइजेशन, प्रत्याशात्मक समाजीकरण। ये क्या होता है?
किसी भी ग्रुप में शामिल शामिल होने के लिए वैसा ही व्यवहार करना। एंटीसिपेटरी, एंटी यानी अंदर, ठीक है, एंटी मतलब अंदर। किसी भी ग्रुप में अंदर जाने के लिए बच्चा क्या करता है, उसी के जैसा व्यवहार करने लगता है। क्यों करता है? ताकि उसके जैसे व्यवहार करेंगे तो वो भी मुझे अपने ग्रुप्स में ले लेगा, ठीक है। यानी एंटी मतलब अंदर, ठीक है, वैसा ही व्यवहार करता है किसी ग्रुप में जाने के लिए, ग्रुप के अंदर जाने के लिए। नेक्स्ट है रिसोशलाइजेशन। ये क्या है? पुनः समाजीकरण। जो सीखे हैं उसको छोड़कर कुछ नया बनाना, ठीक है। बच्चा जो कुछ भी सीखा है उसमें क्या करता है, जैसे उसका समाजीकरण आगे बढ़ता जा, जाता है, वो बाहर निकलता है, वो एक नया अपना ही ऐड करता है, ठीक है। जो कुछ वो पहले सीखा होता है उसको छोड़ के नया कुछ बनाना शुरू करता है। सबसे मिलता है, दोस्तों से मिलता है, ग्रुप्स में बैठता है, स्कूल जाता है, समाज से मिलता है, तो क्या होता है, जो कुछ पुराना सीखा है उसमें कुछ रिसोशलाइजेशन, नया कुछ करना सीख सीखने लगता है। क्लियर है इतना? चलिए आगे देखते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हमारा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, ठीक है, 2019, राष्ट्र शिक्षा नीति 2019, ठीक है। इसके चेयरमैन कौन थे? के कस्तूरी रंगन। क्लियर है? हमारा जो स्कूल एजुकेशन था वो किस तरह किया गया था? Five plus three plus three plus four, ठीक है, इसे याद रखना है। हमारा स्कूल जो एजुकेशन है वो किस को किस तरह से है? Five plus three plus three plus four. कैसे समझते हैं? सबसे पहले आता है हमारा फंडामेंटल, वन मिनट, हम्म चलिए ये हमारे यहाँ तक समझ गए, five plus three plus three plus four. ये किस तरह है? पहला जो है हमारा वो फाउंडेशनल स्टेज है, यानी कि क्लास वन और टू, ठीक है। बच्चा जब क्लास और वन और टू में रहेगा उसकी उम्र क्या रहेगी? तीन से आठ वर्ष। क्लियर है? नेक्स्ट हमारा आता है वन मिनट, ये वन टू उसके पहले जो हमारा होता है तीन साल का प्री स्कूल, ठीक है, नर्सरी, एलकेजी और यूकेजी। नर्सरी होता है, एलकेजी होता है, यूकेजी होता है, जो बच्चे पढ़ते हैं। उसके बाद हमारा आता है वन और टू, ठीक है। तो ये कितने साल के बच्चे? तीन से आठ तक के इसमें आ जाएंगे। क्लियर है? नेक्स्ट है हमारा ये फाउंडेशनल जो स्टेज है उसमें क्या क्या ऐड हो जाता है हमारा, L K G, U K G, nursery के बच्चे ऐड होते हैं, एल के जी के, यू के जी के और वन और टू, यानी आपका ये पाँच साल जो है ये कंप्लीट हो जाता है फाउंडेशनल स्टेज में। क्लियर है। नेक्स्ट आपका है लेटर प्राइमरी, इसमें क्या होता है, क्लास थ्री फोर फाइव, ठीक है। इसमें एज क्या बच्चे का होना चाहिए, आठ से ग्यारह वर्ष का बच्चा इसमें होना चाहिए। क्लियर है। ये कितना हो गया, थ्री, ये कितना हो गया, फाइव, ये हो गया हमारा थ्री। मिडिल और अपर प्राइमरी, इसमें बच्चा किस क्लास में रहेगा, सिक्स में, सेवन में और एट में। तीन साल का उम्र क्या होनी चाहिए, ग्यारह से चौदह वर्ष की, ठीक है। ये भी हमारा हो गया तीन साल का, ठीक है। थ्री हो गया, सिक्स सेवन एट। नेक्स्ट है हाई और सेकेंडरी, ठीक है। इसमें बच्चे की उम्र क्या होनी चाहिए, चौदह से अठारह वर्ष होना चाहिए। अब इसमें आपका क्या आ जाएगा, आपका नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ, ये चारों आपका हायर और सेकेंडरी में आ जाएगा। क्लियर है। तो कितना हो गया ये, फोर, ठीक है। अब क्लियर हो रहा है यहाँ पे फाइव क्या है, पहले आपको जो स्टार्टिंग के जो एजुकेशन होती है, यानी कि नर्सरी के बच्चे L K G, U K G, one और टू, ये आपके फाइव हो गए जो फाउंडेशनल स्टेज में रहेंगे। नेक्स्ट आपका हो गया लेटर प्राइमरी, जिसमें आपके बच्चे क्लास थ्री फोर फाइव को ऐड किया गया है, जो आपके थ्री हो गए। नेक्स्ट आपके मिडिल और अपर प्राइमरी में क्या रहेंगे, ग्यारह से चौदह वर्ष के बच्चे रहेंगे, यानी सिक्स सेवन और एट, थ्री है प्लस लास्ट आपका हाई और सेकेंडरी जो है उसमें आपके चौदह से अठारह वर्ष के बच्चे रहेंगे, उसमें क्या ऐड हो गया है, नाइन, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ, यानी कि फोर। अब समझ में आया, क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं। चलिए चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन, बाल केंद्रित शिक्षा, ये किसने दिया था, जॉन डुई ने दिया था, ठीक है। प्रोग्रेसिव एजुकेशन, प्रगतिशील शिक्षा जो है ये भी किसने दिया था, जॉन डुई ने दिया था। जॉन डुई क्या कहते हैं, लर्निंग बाय डूइंग की बात करते हैं, यानी करके सीखना। इनका विश्वास है कि बच्चा जितना एक्टिव रहता है, जितना वो हर चीज़ में इन्वॉल्व होता है, कुछ करता है, उतना बेटर बच्चा सीखता है, ठीक है। इन्होंने लर्निंग बाय डूइंग यानी करके सीखने की बात कही थी। बच्चा करके ही किसी भी एक्टिवे-, एक्टिविटी में शामिल होके, ग्रुप में शामिल होके कुछ एक्टिविटी करके बच्चा अच्छे तरीके से सीखता है। इन्होंने ही ट्राईपोलर दिया था, तीन आयाम दिए थे, टीचर, स्टूडेंट, एक तीन आयाम होता है सीखने का।
जिसमें टीचर होते हैं, स्टूडेंट होते हैं और उनका इन्वायरमेंट वातावरण होता है, ठीक है, क्लियर है। ट्राइपोलर तीन आयाम किसने दिया था? जॉन डुई ने दिया था। बच्चे को सिखाने में टीचर रहेंगे, स्टूडेंट रहेंगे और उनका इन्वायरमेंट रहेगा। क्लियर है। चलिए, इन्होंने कहा था बच्चे जो है जन्म से ही जिज्ञासु होते हैं, बच्चे जन्म से ही जिज्ञासु होते हैं कुछ सीखने के लिए, कुछ करने के लिए, ठीक है, और इनमें आंतरिक क्षमता होती है। ये किसने कहा था? ये भी कहा था जॉन जॉन डुई ने भी कहा था और अस्की चोमस्की ने भी कहा था कि बच्चे में एल ए डी होता है, ठीक है, लर्निंग एक्विजिशन डिवाइस होता है, भाषा को अर्जित करने का, सीखने का, ठीक है, बच्चा खुद से ये सब अर्जित कर सकता है। चलिए, क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। चलिए जेंडर देखते हैं, यानी लिंग। जेंडर में क्या क्या है? ये एक सोशल कंट्रक्ट है, समाज द्वारा निर्धारित किया जाता है, ठीक है। जेंडर स्टीरियोटाइप यानी रूढ़िबद्धता, जो समाज में रूढ़िबद्धता को दिखाया जाता है लड़कों और लड़कियों में जो अंतर करता है। जैसे हमारे पुराने ज़माने से चली आ रही है, जैसे हमारी दादी नानी लोग कहती है कि लड़के ये काम कर सकते हैं, लड़कियों को घर में किचन में खाना बनाना चाहिए, बाहर नहीं निकलना चाहिए, बाहर ऑफिस का जो वर्क है वो लड़के करेंगे। ये क्या है? एक रूढ़िबद्धता है जो पुराने ज़माने से चली आ रही है। ये किस में आ जाएगा? जेंडर स्टीरियोटाइप में। जेंडर वाइज यानी कि किसी एक तरफ झुकाव होना, ठीक है, किसी एक तरफ झुकाव होता है कि लड़के ही ये काम कर सकते हैं, या फिर आपके मैगज़ीन वगैरह में दिखाया जाता है कि लड़के ऑफिस का वर्क कर रहे हैं और लड़की जो है वो किचन में खाना बना रही है या फिर बच्चों को संभाल रही है। आपके मूवी में हो या किसी भी चीज़ में इस तरह की अगर पिक्चर दिखाई जाती है तो वो क्या होती है? हमारी जेंडर बायस होता है। लास्ट है जेंडर पैंटी यानी कि जेंडर समानता। ये जेंडर समानता की बात करता है कि लड़का और लड़की जो होता है वो दोनों हर काम कर सकते हैं, दोनों समान होते हैं, दोनों को समान नज़रों से देखना चाहिए। लड़के भी ऑफिस में काम कर सकते हैं तो लड़कियां भी कर सकती है, लड़के भी घर के किचन में अपनी वाइफ का हाथ बटा सकते, काम कर सकते। इन्होंने समानता की बात कही है। क्लियर है।
नेक्स्ट है सेक्स जो होता है वो हमारा बायोलॉजिकल होता है, वो हमारा बायोलॉजिकल होता है, वो पहले से ही निर्धारित रहता है, बायोलॉजिकल रहता है, ठीक है। जेंडर जो होता है वो क्या होता है, वो समाज द्वारा निर्धारित किया जाता है। समाज निर्धारित करता है कि लड़के को क्या करना चाहिए और लड़कियों को क्या करना चाहिए, ठीक है। तो जेंडर जो होता है वो समाज निर्धारित करता है, लड़का और लड़की में अंतर की बात हो जाती है। क्लियर है, ये हमारा समाज निर्धारित करता है। और सेक्स जो है वो बायोलॉजिकल होती है, पहले से निर्धारित रहती है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए आगे देखते हैं। चलिए इंटेलिजेंस, बुद्धि देखते हैं। अब बुद्धि का जो संप्रदाय है, यानी कि ये जो थ्योरी है, ये आप लोग की बहुत बार पूछ भी देती है। IQ equal to mental, mental analytic और क्रॉनिकल वन मिनट। चलिए इंटेलिजेंस, बुद्धि, इसका जो है थ्योरी, बुद्धि लब्धि यानी कि आईक्यू इक्वल टू मानसिक आयु और कालानुक्रमिक आयु इंटू हंड्रेड, ठीक है, इसे याद रखिएगा। ये जो है संप्रदाय, ये किसने दिया था, ये संप्रदाय किसने दिया था, इसे अस्टर्न ने दिया था। क्लियर है, इसे जो है अस्टर्न ने दिया था। पहला बुद्धि परीक्षण जो है वो किसने दिया था, अल्फ्रेड बीने ने दिया था। इसे समझने के लिए चलिए एक क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा आईक्यू वाला। चलिए, यहाँ किसी भी मनुष्य की वास्तविक आयु होती है, अर्थात कितने वर्ष हो गया। एक क्वेश्चन देख लेते हैं इसका, वन मिनट। चलिए देखिए, दस वर्ष का व्यक्ति, ठीक है, दस वर्ष का व्यक्ति है, यानी कि उसका एज कितना है, उसका एज कितना है, रियल एज दस वर्ष, ठीक है। कालानुक्रमिक आयु यानी कि उसका जो एज है दस वर्ष है। दस वर्ष का व्यक्ति जो है एक सौ साठ अंक लिया हुआ है, ठीक है। मानसिक आयु कितना माने हैं हम, वन मिनट, चलिए, बुद्धि लब्धि जो है, हमारी बुद्धि लब्धि जो है वो कितनी है, 160 है, 160 हमारी बुद्धि लब्धि है। और मानसिक आयु जो है उसे आपको निकालना है, लेकिन वास्तविक आयु जो है वो बता दिया गया है हमारा 10 वर्ष है। क्लियर है इतना? हमारा जो बुद्धि लब्धि है वो बता दिया जाएगा आपको क्वेश्चन में, 160 इक्वल टू आपकी मानसिक आयु क्या है, क्वेश्चन मार्क, आपका कालानुक्रमिक आयु कितना दिया है 10 वर्ष इंटू 100। ठीक है, अब आपको निकालना है, तब आप कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, एक सौ साठ इंटू एक सौ साठ इंटू टेन बाई हंड्रेड। ठीक है, आपका मानसिक आयु निकालना है एक सौ साठ इंटू टेन बाई हंड्रेड। ठीक है, कितना हो गया, सिक्सटीन वर्ष, यानी आपका मानसिक आयु जो है वो सोलह वर्ष हो जाएगा। इसका क्वेश्चन और भी देखेंगे क्लियर समझने के लिए, लेकिन आज नहीं, वो नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आज जो है उस मेन पॉइंट को जान लेते हैं। तो ये जो थ्योरी था ये पूरा इसे स्टर्न ने दिया था। पहला बुद्धि परीक्षण, जो पहला बुद्धि परीक्षण था वो किसने दिया था, अल्फ्रेड बीनेट ने दिया था। क्लियर है। बुद्धि जो होती है वो तर्क करने की क्षमता, ठीक है, तर्क करने की क्षमता, सिचुएशन में एडप्ट करने की क्षमता है। अब बुद्धि क्या है हमारा, इंटेलिजेंस, वो हमारी तर्क करने की क्षमता है। हम किस तरह तर्क करते हैं, कैसे सिचुएशन में हम रहते हैं और किस तरह उस सिचुएशन में हम हर चीज़ को एडप्ट करते हैं। ठीक है, त्रिबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? त्रिबुद्धि सिद्धांत इसे स्टर्नबर्ग ने दिया था। कौन कौन से थे? एक था प्रैक्टिकल, ठीक है, व्यवहारिक बुद्धि, दूसरा था क्रिएटिव, क्रिएटिव एक्सपीरियंस से जुड़ा होता है, तीसरा था एनालिटिक यानी कि विश्लेषणवादी। ठीक है, प्रैक्टिकल जो होता है ये आपके व्यवहार से जुड़ा होता है, व्यवहारिक होता है। क्रिएटिविटी जो होता है आपके एक्सपीरियंस से जुड़ा होता है, आपके अनुभव से जुड़ा होता है। एनालिटिक जो होता है वो विश्लेषणवादी होता है, यानी कि ज्ञान का अर्जन अच्छे से करते हैं, उसे किस तरह से हम यूज़ करते हैं, ठीक है, उसका विश्लेषण करते हैं। यहाँ तक क्लियर है। अब ये देख लीजिए, ये ध्यान रखिएगा, एवरेज आईक्यू, जो एक व्यक्ति का एवरेज आईक्यू जो होता है, बुद्धि जो होता है, वो कितना होता है? आईक्यू मतलब बुद्धि लब्धि, कितना होता है एक एवरेज व्यक्ति का? 90 से 110 होता है, ठीक है। जो गिफ्टेड होता है, कहा जाता है ना बहुत ही गिफ्टेड है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंट उसमें रहता है, उसका आईक्यू कितना होता है? 140 होता है। जो मोरोन यानी कि एकदम कम बुद्धि वाला, काम चलाओ मतलब चलता है लेकिन उसका और की अपेक्षा थोड़ा कम बुद्धि होता है, उसका कितना होता है आईक्यू? 50 से 69। लास्ट है बॉर्डर लाइन, जो हमारा एक लाइन होता है, यानी कि ये लाइन है, इसके ऊपर आप जाओगे तो बहुत ज़्यादा गिफ्टेड है और इसके नीचे अगर जाओगे तो कम बुद्धि है। और एक ये लाइन होता है यानी कि एक एवरेज रहता है, मतलब ना आपके पास उतना ज़्यादा बुद्धि है ना उतना, और ना ही आपके पास कम ही है, आप मिडिल में हो, बीच में हो, जैसे एक मिडिल फैमिली होता है, ना तो गरीब ही होता है ना तो अमीर ही होता है, बीच में लटका रहता है, ठीक है। चलिए, वो भी अच्छा ज़िंदगी होता है। तो बॉर्डर लाइन कितना होता है हमारा? 70 से सेवन ज़ीरो, सत्तर से एट्टी नाइन तक होता है, ठीक है। क्लियर है इतना? तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम और कंप्लीट करेंगे। उतना ही हम इस, इस जो क्लास में हम कर रहे हैं वो बस उतना ही कर रहे हैं जितना हमारे एग्ज़ाम में हमसे पूछा जाता है। इसी वीडियो को देख लेना, मतलब आपके एग्ज़ाम में बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना, ठीक है। तो कल हम इसके जो आधी बची हुई है उसे कंप्लीट कर लेंगे, आज इतना ही रहने देते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.